तो है गाइस वेलकम बैक तो माँ चैनल इंडियन मॉड्स एंड इस टोनी गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आजकल एटमोस्फियर लाइट का बहुत ट्रेंड चल रहा है गाडियों में लगाने का तो गाइस में को मल्टी कलर पसंद नहीं है मैं सिंगल कलर लगाऊंगा ब्लू और गाइस यह डिय वीडियो है जिनको सस्ते में एकदम चीपेश रेट में जिनको एटमोस्फियर लाइट लगानी है उनके लिए हम यह वाली LED यूज़ कुरने वाले गाइस यह अपनी नॉर्माल LED स्ट्रेप आती है वो गाइस प्रोसीज मैंने बहुत जुगार में बनाई है अगर आप इसको फैब्रीगेटर के पास जाके बनवाते हैं तो यह 1020 रूपीज की बन जेगी लगाने को तो हम स्विच डैशबोर्ड में भी लगा सकते बट गाइस हम डैशबोर्ड खराब नहीं करने वाले मैं आपको कुछ भी ऐसी चीज नहीं बताऊंगों जिसमें वायर कटिंग हो कुछ भी हो सो गाइस हम इसका कनेक्शन लेंगे स्टीरियो से और गाइस पीच का उसको यहां इसके पीछे लगाऊंगा इस होल गया और इसके थ्रून नट पास कर दूंगा तो गाइस हम स्टार्ट करते वीडियो में दिखाता हूं आपको कैसे करना है जैसा कि आप देख पारें मैंने वायर को एक्स्टेंड कर लिया पूरा अब हमें LED की प्लेश्मेंट कर लेते हैं LED की प्लेश्मेंट आप अपने इसाफ से कर सकते हैं जाइस मैं उधर दैसबोर दो के पीछे से देनी है तो गया यह जो आप रेड वायर देख पा रहे हैं और एक ब्लेक वायर है ब्लैक वाली नेगेटिव की और रेड वाली पोजिटिव की है उसमें से वायर लेके हमें हमारे स्विंच में लगानी है एक गाई जो हमारी दोना LED को करनेक्ट करके उनकी ये दोनों की negative wire को इस black वाली में लाके connect कर देनी है so guys मैं इतना कर दो तो फिर आपको बतातो guys so guys wiring मैंने कर लिये मैंने उस side में जो LED लगाई थी उस left side में वहाँ से उसकी में दोनों wire को इधर ले आया है और इधर एक जो LED है इसकी wires के साथ में connect कर दिया इन दोनों में से एक wire निकाली guys और उसकी जो negative थी उसको इसमें connect कर दिया शीरियों के negative में और guys जो LED की दोनों positive थी उनको मैं इसमें ले आया है switch के positive switch के दूसरे terminal में so guys देखिए हमने ignition on किया ये ignition on कर लिया so guys जैसे हम इसको switch को दबाएंगे ये हमारी lights चालू हो चुकी है so guys एक बार मैं इनको properly settle कर लाता हूँ पूरी अच्छी तरीके से stick कर देता हूँ फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये कैसे दिख रही है switch की placement कुछ इस टाइप से होई है so guys एक बार इसको on करते हैं इसको on करने के लिए आपको बस अपनी कार का ignition on करते है और यह switch लगाया है यह on करते है so guys देखिए इसका इतना बढ़िया look आया है यह देखिए guys guys यह एकदम नाइट में बहुत शानदर दिखेगी camera एकदम आपके साथ justice नहीं कर पा रहा होगा but guys यह रियल में बहुत अच्छी लग रही है so guys एक बार मैं आपको अपनी कार का walk around भी देता हूँ क्या के lighting setup से इसमें so guys कार का lighting setup कुछ इस आपका है headlight एकदम नॉर्मल येलो है guys यह मैंने custom grill ना रखिए Tata की अगर आपको अगर आपको किसी को भी चाहिए हो तो guys में को आप instagram पे message कर सकते हैं comment में comment कर सकते हैं guys यहां पर भी मैंने LED strip लगा रखिए guys यह सारे fog lamp वर्क है उपर guys मैंने 32 inch का LED बार लगा रख है and guys अब आपको पीछे ना दिखाता हूँ पीछे भी guys मैंने नंबर ब्लेट को पर blue light लगा रखिए so thank you for watching this video guys hope to see you in my next video till then stay tuned and do like this video so guys अगर आपको किसी को भी वो custom grill चाहिए हो को इसी भी कार के लिए तो guys आप में को comment box में comment कर के बता सकते हैं मैं किसी भार काड़ी के लिए custom grill बनाता हूँ कुछ से और एकदम cheap price पर होना तो so guys next video में मिलते thank you